हेलो दोस्तों, मैं अंकिता Santoshi ias पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। घटना चक्र की जो POLITY की सीरीज चल रही है उसमें जो आज हमारा टॉपिक है वो है अनुसूचियाँ। ठीक है, चलो आते हैं अपने प्रश्न में। पहला प्रश्न क्या है, ये है, एक सेकंड, भारतीय संविधान में कुल अनुसूचियां हैं, तो भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं, बारह। बात करते हैं मूल संविधान की। जब मूल संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, तो मूल संविधान में तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां और 22 भाग थे। जो नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं, ये जो चार अनुसूचियां हैं ये आपके संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी जाती हैं। जो नौवीं है, नौवीं अनुसूची ये जोड़ी जाती है जब पहला संविधान संशोधन 1956 में होता है। उसके बाद दसवां संविधान, जो दसवीं अनुसूची है वो बावनवें संविधान संशोधन द्वारा, ग्यारहवीं तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में, चौहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा आपकी बारहवीं अनुसूची जोड़ी जाती है। ठीक है, चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में है, तो सेम आपका आंसर क्या होगा, बारहवीं अनुसूची। ठीक है, या बारह मतलब बारह अनुसूचियां हैं। ठीक है, चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान में बीस भाग है, तो भारत के संविधान में बीस भाग नहीं है, भारत के संविधान में आपके जो भाग है वो है बाईस भाग। ठीक है, भारत के संविधान में कुल तीन सौ नब्बे अनुच्छेद हैं, तो तीन सौ नब्बे नहीं, ये है तीन सौ पंचानबे, ये भी गया, ये भी गया। भारत के संविधान में नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूचियों को संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया है। उपरोक्त कथन में से कौन सा सही है? तो कौन सा सही है? केवल और केवल तीन। ये आईएएस का क्वेश्चन है। ठीक है, आईएएस प्री दो हज़ार पाँच का। देखो एकदम इजी प्रश्न है, क्योंकि आपने शुरू से कल से पढ़ रहे हैं हम लोग कि जो भारत के वो भारत की जो संविधान है उसमें बाईस भाग है, तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद हैं और बारह अनुसूची हैं। मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं, ये चार अनुसूचियां जो हैं ये आपके संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करेंगे। भारतीय संविधान की निम्न दी गई अनुसूचियों में कौन सी एक राज्यों के नाम की सूची तथा उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देती है? तो वो कौन सी अनुसूची देती है? वो देती है पहली अनुसूची।
कौन सी अनुसूची है? ये है आपकी पहली अनुसूची। दूसरी अनुसूची क्या है? दूसरी अनुसूची में जो संवैधानिक प्राधिकारी मतलब जो वेतन भत्ते हैं उनका उपबंध है। और तीसरी अनुसूची में शपथ का प्रावधान है। इसमें राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का शपथ का प्रावधान नहीं है, अन्य का है। और चौथी में राज्यसभा के सीटों का आवंटन है। ये अनुसूची याद रखना है, इन्हें मैचिंग में भी पूछा जाता है, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यदि भारत के एक नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान की निम्नलिखित अनुसूचियों में किसी एक को अवश्य संशोधित किया जाना चाहिए। तो किसे संशोधित किया जाना चाहिए? वो आपकी पहली अनुसूची है। और पहली अनुसूची क्यों संशोधन किया जाना चाहिए? रीजन उसका ये है कि जो संघ और राज्यों के क्षेत्रों, नाम और उनके विस्तार का ब्यौरा कौन देता है? तो वो देता है आपकी पहली अनुसूची, ठीक है। दूसरी अनुसूची में क्या है? इसमें वेतन भत्ता है। तीसरी अनुसूची में शपथ है। चौथी अनुसूची में राज्यसभा की सीटों का आवंटन है, ठीक है। सेम क्वेश्चन है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान की जो चौथी अनुसूची विवेचित करती है, तो चौथी अनुसूची क्या बताती है? ये बताती है राज्यसभा के सीटों के आवंटन के बारे में बताती है, ठीक है। राज्यसभा के सीटों का आवंटन बताती है। राजनीतिक दल बदल, दल बदल क्या है? ये आपका बावनवें संविधान संशोधन द्वारा दसवीं अनुसूची है, ठीक। पंचायत व्यवस्था, पंचायत पंचायत व्यवस्था जो आपकी आती है, ये आता है आपका तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा, ठीक है, संविधान संशोधन द्वारा। इसमें ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय है? इसमें है उनतीस विषय, ठीक। चलो भाषाओं के बारे में कौन सी अनुसूची बताती है? ये बताती है आपकी आठवीं अनुसूची, ठीक। चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, वो है भारतीय संविधान की तृतीय अनुसूची में निम्न में से क्या उपबंधित है? चलो कूट में पढ़ते हैं कि क्या उपबंधित है। पहला है संघ के मंत्री के लिए पद की शपथ का प्रारूप, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप, भारत के राष्ट्रपति के लिए पद की शपथ का प्रारूप, और जो आपका फोर है वो है संसद के सदस्य द्वारा ली जाने वाली शपथ का प्रारूप। तो अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि जो तृतीय अनुसूची है उसमें राष्ट्रपति जो है, राष्ट्रपति के पद की जो शपथ का प्रारूप वो नहीं दिया गया है। तो आपका तीन चला गया, ये गया, ये गया, ये गया। तो आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा एक, दो और चार, ठीक। क्या होगा? एक, दो और चार।
जो राष्ट्रपति है, राष्ट्रपति के शपथ का प्रारूप ये किसमें दिया गया है? ये दिया गया है आर्टिकल सिक्सटी में, आर्टिकल सिक्सटी में। चलो हम ये बात करेंगे जो तृतीय अनुसूची होती है इसमें किसकी शपथ का प्रावधान है, ठीक। तो संघ के मंत्री, संसद के निर्वाचन जो अभ्यर्थी होते हैं, संसद के सदस्य, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक, किसी राज्य के जो मंत्री आते हैं, राज्य विधानमंडल के निर्वाचन और राज्य विधानमंडल के सदस्य, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, ठीक है। ये सभी आपकी तीसरी अनुसूची में शपथ ग्रहण करते हैं। ये राष्ट्रपति, राष्ट्रपति आर्टिकल सिक्सटी, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। चतुर्थ, षष्ठम, अष्टम, नवम, देखो ऐसे लिखा है। चतुर्थ अनुसूची में भी क्या पढ़ा था? पढ़ा था राज्यसभा। आठ में क्या पढ़ा था? भाषा, एक सॉरी ये बस एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, फिर से करते हैं। राज्यसभा, आठ में भाषा, नौ में भूमि सुधार, छः में जनजाति क्षेत्र। और जो आपकी छठी अनुसूची आती है इसमें कभी-कभी पूछते हैं कि कौन से राज्य हैं, ठीक, तो वो है अमी मित्र। छठी अनुसूची की बात कर रहे हैं। इसमें क्या है? असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। इसको याद रखना, इससे कभी गलत नहीं होगा। अगर सीधे छठी अनुसूची में पूछेंगे छठी अनुसूची में कौन से राज्य हैं कौन से नहीं है, तो बस आपको सिंपल सा याद रखना है अमे मित्र, ठीक है। इससे कंफ्यूजन नहीं होगा। क्यों कंफ्यूजन नहीं होगा? क्योंकि देखो असम तो आ से असम, जब एक ही मात्रा है तो मेघालय और मिजोरम नहीं, ऐसे मिजोरम और मणिपुर में कंफ्यूजन रहेगा, ठीक है। तो जब यहाँ पर मी लिखा हुआ है तो आपको कोई, कोई कंफ्यूजन होगा नहीं। असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, ठीक। अब आप लोग इसको मैचिंग तो कर लेंगे। चलो आपका डी ऑप्शन होगा, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं क्या क्या है, चलो देखते हैं क्या है। आठ, जो आठवीं अनुसूची है, आठवीं में क्या है? भाषा, नौवीं में क्या है, दसवीं में क्या है और सातवीं में। ठीक, आठवीं अनुसूची में आपकी भाषा हो गई, सातवीं में जो है विधायी शक्तियों का वितरण हो गया है, नौवीं में कुछ अधिनियमों का विधि मान्यकरण हो गया है और दसवीं अनुसूची में आपका क्या हो गया, दल बदल, और दल बदल को बावनवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। ठीक है, चलो चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान भारत के संविधान में नौवीं अनुसूची को पुनर्स्थापित किया गया था? जो जवाहरलाल नेहरू हैं ये भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे और इन्हीं के कार्यकाल में उन्नीस सौ इक्यावन में पहली बार प्रथम संशोधन प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा नौवीं अनुसूची को स्थापित किया गया था। ठीक है, चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु सम्मिलित किया गया था, तो किसे सम्मिलित किया गया था? वो हो गई है आपकी नौवीं अनुसूची। क्या है? नौवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची में दल बदल हो गया, आठवीं अनुसूची में भाषाएं हो गई हैं, जो सातवीं अनुसूची है इसमें वो विधि द्वारा जो स्थापित प्रक्रियाएं हैं वो शामिल हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला आपका जो स्टेटमेंट है, भारत की संसद किसी कानून विषय को भारत के संविधान की नौवीं अनुसूची में डाल सकती है। नौवीं अनुसूची में डाले गए किसी कानून की वैधता का परीक्षण किसी न्यायालय द्वारा नहीं किया जा सकता एवं उसके ऊपर कोई निर्णय भी नहीं किया जा सकता। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है? तो चलो विचार करते हैं कि कौन सा सही है। तो इसमें लिखा है नहीं किया जा सकता है, ये किया जा सकता है। ठीक है, पहले तो इसको देखो, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना पड़ता है, नहीं और हाँ, ये ना बहुत कंफ्यूजिंग वाले पॉइंट रहते, तो पहले तो स्टेटमेंट को ही अच्छे से पढ़ना है। तो आपका आंसर होगा केवल एक। ठीक, जो ये न्यायिक समीक्षा की बात है, एक वाद आया था कोयलो बनाम तमिलनाडु राज्य, तो इसमें ये निर्णय आया था कि जो मतलब ये नौवीं अनुसूची है ना, ये न्यायिक समीक्षा से मतलब परे नहीं है, इसमें किया जा सकता है। ठीक है, चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
कोएलो केस भारत के संविधान की किस अनुसूची से संबंधित है? तो वो आपके संबंधित है नौवीं अनुसूची से, ठीक है, नौवीं अनुसूची हो गई। आठवीं में क्या है? भाषाएं। दसवीं में क्या है? दल बदल। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसमें है मतलब कि कौन सी सूची में कितने विषय हैं, प्रविष्टियां मतलब विषय ही है, ठीक है। चलो देखते हैं किसमें कितने विषय हैं। संघीय सूची में कितने विषय हैं? संघीय सूची में सत्तानबे विषय हैं और राज्य सूची में छाछठ, समवर्ती सूची में सैंतालीस। देखो यहाँ पर एक बात बताएं, अगर मैचिंग में नहीं आ रहा है, आपको याद नहीं है कि मतलब संख्या में नहीं याद है कि कितने विषय किसमें हैं, तो जो सबसे ज़्यादा विषय होंगे वो संघीय सूची में होंगे, उसके बाद फिर राज्य सूची में होंगे, उसके बाद फिर समवर्ती सूची में होंगे। तो इसको ध्यान रख करके भी मिला सकते हैं, ठीक। संघीय सूची से क्या तात्पर्य होता है? जो संघीय सूची के विषय होते हैं उस पर केंद्र सरकार बनाता है, ठीक है, कानून। राज्य सूची में राज्य सरकार, जो समवर्ती सूची होती है उसमें केंद्र और राज्य दोनों बनाते हैं, लेकिन किसी कानून में यदि दोनों के मध्य टकराहट होती है तो जो मान्य होगा वो सेंट्रल का, मतलब केंद्र का कानून वो मान्य होगा, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा? ए सी बी, मतलब बी ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारत के संविधान के अंतर्गत आर्थिक योजना का विषय है। भारत के संविधान के अंतर्गत आर्थिक योजना का विषय है, तो ये है आपका समवर्ती सूची का, ठीक है, समवर्ती सूची का विषय है। चलो इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। आर्थिक नियोजन भारतीय संविधान की किस सूची में सम्मिलित है? तो वो आपका है समवर्ती सूची। जो आर्थिक नियोजन है इसी के तहत आपका योजना आयोग भी आता है, ठीक है। और योजना आयोग के स्थान पर क्या आता है? एक जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना होती है। नीति आयोग का अध्यक्ष जो होता है वो कौन होता है? नीति आयोग का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री, ठीक। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्न में से कौन सा विषय समवर्ती सूची का है? तो समवर्ती सूची का कौन सा विषय है?
चलो देखते हैं कौन सा है। ये है आपका आपराधिक मामले। जो आपराधिक मामले हैं ये है समवर्ती सूची का विषय, पुलिस राज्य सूची का विषय है, ठीक है। रेडियो और टेलीविज़न ये संघ सूची का विषय है। और जो विदेशी मामले हैं, विदेशी मामले आपका किसका विषय है? ये भी संघ सूची का विषय है, ठीक। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्नलिखित में से कौन सी मध्य भारत के संविधान की समवर्ती सूची में है? तो वो कौन सा विषय है? जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन, ये समवर्ती सूची का है। तथा लोक स्वास्थ्य और स्वच्छता, प्रतिव्यक्ति कर एवं निकात निधि राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं, ठीक। ये आपके तीन जो विषय हैं, मतलब लोक स्वास्थ्य और स्वच्छता, प्रतिव्यक्ति कर और ये जो निधि है ये आपके राज्य सूची के विषय हैं, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसका आपका ये जवाब ये होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सार्वजनिक स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, जनगणना, राज्यसभा में सीटों का बंटवारा, दल बदल विरोध। तो जो राज्यसभा में सीटों का बंटवारा है, हम लोगों ने क्या पढ़ा था? ये चौथी अनुसूची का विषय है, ना कि द्वितीय। द्वितीय में क्या पढ़ा था? द्वितीय में हम लोगों ने पढ़ा था वेतन और भत्ता, तृतीय में शपथ पढ़ा था, चौथी में राज्यसभा की सीटों का आवंटन पढ़ा था, ठीक है। और पांचवी में क्या पढ़ा था? पांचवी में है अनुसूचित क्षेत्र और जनजातीय क्षेत्र। और जो छठी अनुसूची है इसमें जो क्या कह रहे हैं, जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन के बारे में उपबंध किया था, अमय मित्र, असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? तो समवर्ती सूची का विषय कौन सा है? ये आपका शिक्षा है। जो शिक्षा है ये भारतीय संविधान में पहले राज्य सूची का विषय था, समवर्ती सूची में इसको बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसे जो है समवर्ती सूची में कर दिया गया है। रक्षा जो है ये आपके संघ सूची का विषय है और जो ये पुलिस है ये राज्य सूची का विषय है, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। शिक्षा जो प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था उसे समवर्ती सूची में स्थानांतरित कब किया गया था? तो वो किया था गया था बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, ठीक। चलो अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारतीय संविधान के किस संशोधन में वनों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया था? तो ये भी आपके बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किया गया था, ठीक।
तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा क्या क्या किया गया था? तो जो आपका शिक्षा और ये जो वनों को राज्य सूची से स्थानांतरित करते समवर्ती सूची में डाल दिया गया था, ठीक है। तो याद रखना इसको। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे पीपीटी में पूरा प्रश्न नहीं आया है, सॉरी इसके लिए, क्योंकि ये कट गया पीपीटी बनाते समय। तो यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अंतर्गत विषय तथा संबंधित सूची के बारे में सुमेलित करना कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो जो वन है ये आपका समवर्ती सूची का विषय है। जो जन स्वास्थ्य है, जन स्वास्थ्य आपका राज्य सूची का विषय है। शेयर बाजार एवं डाकघर बचत, ये दोनों संघ सूची का विषय है। लेकिन जो यहाँ पे शेयर बाजार लिखा हुआ है ये समवर्ती सूची, तो यहाँ पे समवर्ती सूची ना होकर के संघ सूची होगा, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। फिर सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है कि क्या सही है क्या गलत है। चलो बात करते हैं। केंद्र सूची का विषय है जनगणना, ये जनगणना हो गया। राज्य सूची पुलिस और सार्वजनिक व्यवस्था। समवर्ती सूची में क्या है? जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन, अवशिष्ट विषय अंतरिक्ष अनुसंधान। देखो यहाँ पे एक चीज नोटिस करना, जब जनगणना पूछेगा सिर्फ और सिर्फ जनगणना, तो ये केंद्र सूची का विषय है, जबकि जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन तो ये आपका समवर्ती सूची का विषय है, ठीक है। तो जो आपका आंसर होगा वो होगा ए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं? राज्य की नीति निर्देशक के तत्व। हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं? तो कौन से प्रभाव डालते हैं? राज्य के नीति निर्देशक तत्व, ग्रामीण और स्थानीय निकाय, पंचम अनुसूची, षष्ठम अनुसूची और सप्तम अनुसूची, ठीक है। एक सेकंड, ये बाहर से थोड़ा सा शोर आ रहा है, बस एक सेकंड, ठीक है। चलो देखते हैं। सॉरी क्योंकि डिस्टर्ब इसलिए वो बाहर से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, फिर आप लोगों को डिस्टर्बेंस होता, इसलिए मैंने थोड़ा सा ब्रेक लिया, ठीक है। चलो बात करते हैं। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं? तो राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व हैं, इसमें जो आपका आर्टिकल 45 होता है, जो छः वर्ष मतलब जीरो से छः, ये मतलब शैशवावस्था के बच्चे होते हैं, मतलब छः साल के, ये वाद है आपका मोहिनी मोहिनी वाद करके है कर्नाटक राज्य का। तो इसमें बात किया गया आर्टिकल 45 में शिक्षा से संबंधित जो ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकाय 243 से जी से ये 243 जो बा है वहाँ तक, पंचम अनुसूची और षष्ठ मतलब ये पांचवी, छठी और सातवीं, तो ये जो सारे हैं ये कहीं ना कहीं शिक्षा पर प्रभाव डालते हैं, ठीक है। तो आपका जो आंसर होगा वो होगा सभी, एक दो तीन चार पाँच, एक सेकंड, एक दो तीन चार और पाँच, ठीक। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारतीय संविधान की सात सातवीं अनुसूची के अंतर्गत संघ सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? तो किसका उल्लेख निम्नलिखित में से नहीं है? वो जो है आपका जो गैस है, गैस का उल्लेख नहीं है, ठीक है। किसका उल्लेख है? बैंकिंग का है, बीमा का है, जनगणना का है, लेकिन जो गैस है, गैस का उल्लेख आपका संघ सूची में नहीं है। जो प्राकृतिक गैस पर उत्पाद या मतलब जो टैक्स लगता है वो संघ सूची का विषय है, लेकिन जो गैस है, गैस राज्य सूची के विषय में शामिल है, ना कि संघ सूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान की संघ सूची से संबंधित नहीं है? तो वो कौन सा है? वो आपका कृषि हो गया, ठीक है। रक्षा, ये आपका केंद्र सूची का विषय है, ठीक। रेलवे, ये भी केंद्र सूची का है। वैदेशिक मामले, ये भी केंद्र सूची का विषय है, ठीक है। जबकि जो रेलवे है, रेलवे पुलिस, सॉरी जो पुलिस है वो राज्य सूची का है। रक्षा, रेलवे और वैदेशिक मामले ये सब केंद्र वो केंद्र सूची का विषय है, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत राज्य सूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है? तो किसका उल्लेख है? वो है रेलवे पुलिस का, ठीक। रेलवे जो है वो केंद्र सूची का है, लेकिन जो रेलवे पुलिस है वो आपका राज्य सूची का विषय है। शिक्षा समवर्ती सूची में है, वन समवर्ती सूची में है। इसे समवर्ती सूची में स्थानांतरित कब किया गया था? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्न में से कौन राज्य सूची में है? तो कौन है राज्य सूची में?
रेलवे पुलिस, निगम कर, जनगणना, आर्थिक एवं सामाजिक नियोजन। जो रेलवे पुलिस है ये आपका राज्य सूची का विषय है, रेलवे केंद्र सूची का विषय है, जनगणना ये भी केंद्र सूची का विषय है, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। पंचायती राज विषय निम्नलिखित में से किस किस सूची में सम्मिलित है? संघीय सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची और अवशिष्ट सूची। तो जो पंचायती राज है ये आपका राज्य सूची का विषय है। और जो पंचायती राज है ये जोड़ा कब गया था? तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। और पंचायती राज के शिल्पी कौन है? वो है बलवंत राय मेहता, ठीक है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। समवर्ती सूची कहाँ से लिया गया था? तो ये आपका लिया गया था ऑस्ट्रेलिया से। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की सम मतलब सातवीं अनुसूची थर्ड समवर्ती सूची में शामिल है? तो समवर्ती सूची में क्या शामिल है? जो दंड प्रक्रिया है ये आपका शामिल है, ठीक है। क्या शामिल है? दंड प्रक्रिया, पुलिस, कारागार, लोक व्यवस्था, ये सभी राज्य सूची में शामिल है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। विवाह, विवाह विच्छेद और गोद लेना संविधान की सातवीं सूची में निम्नलिखित के अंतर्गत सम्मिलित किए गए हैं। तो कहाँ पे वो सम्मिलित किया गया है? वो सम्मिलित किया गया था सूची थर्ड के समवर्ती सूची में, ठीक है, सूची थर्ड के समवर्ती सूची में। चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार संविधान की किस अनुसूची में उल्लेखित है? तो ये आपका सातवीं अनुसूची में है, ठीक है। छठी में, छठी अनुसूची में क्या था? छठी अनुसूची में था जो जनजातीय क्षेत्र है उनके प्रशासन, और जो चार राज्य छठी अनुसूची में जो शामिल है असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा। नौवीं अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी। ग्यारहवीं अनुसूची में आपका पंचायती राज जो मतलब पंचायत जोड़ा गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा आपका बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, ठीक है। चलो भूमि सुधार किस सूची में आता है? तो जो भूमि सुधार है वो आता है राज्य सूची में, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। भारत के संविधान की किस अनुसूची के अधीन जनजातीय भूमि का खनन के लिए निजी पक्षकारों को अंतरण, अकृत और शून्य घोषित किया जा सकता है? तो किस अनुसूची के तहत शून्य घोषित किया जा सकता है? वो आपका है <coughs> पांचवी अनुसूची, ठीक। कौन सी अनुसूची है? पांचवी अनुसूची है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यदि किसी विशिष्ट क्षेत्र को भारत के संविधान की पांचवी अनुसूची के अधीन लाया जाए तो निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक इसके परिणाम को सर्वोत्तम रूप से प्रतिबिंबित करता है? पहला है, इससे जनजातीय लोगों की जमीनें गैर जनजातीय लोगों को अंतरित करने पर रोक लगेगी। इससे उस क्षेत्र में एक स्थानीय स्वशासी निकाय का सृजन होगा। इससे वह क्षेत्र संघ राज्य क्षेत्र में बदल जाएगा। जिस राज्य के पास ऐसे क्षेत्र होंगे उसे विशेष कोटि का राज्य घोषित किया जाएगा। तो क्या होगा, जो परिणाम होगा इससे जनजातीय लोगों की जमीनें गैर जनजातीय लोगों को अंतरित करने पर रोक लगा दी जाएगी। क्यों रोक लगा दी जाएगी? क्योंकि इनको पांचवी अनुसूची में शामिल कर दिया जाएगा और पांचवी अनुसूची में प्रावधान ही है अनुसूचित जात और जो जनजातीय है उनको, मतलब एक तरीके से उनके अधिकारों के संरक्षित करने की बात पांचवी अनुसूची में की गई है। ठीक है, चलो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। भारत के संविधान की किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? तो वो कौन सी अनुसूची है? वो है पांचवी अनुसूची। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। भारत के संविधान में पांचवी अनुसूची और छठी अनुसूची के उपबंध निम्नलिखित में से किसके लिए किए गए हैं? तो वो किसके लिए किए गए हैं? अनुसूचित जनजातियों के हितों के संरक्षण के लिए। ठीक है, अनुसूचित जनजातियों के हितों के संरक्षण के लिए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। भारतीय संविधान की छठी अनुसूची निम्नलिखित में से किन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? देखो ये क्वेश्चन को मैं तीन से चार बार बता चुकी हूँ, तो अब आपने ट्रिक लगाओ। मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा, यहाँ पे असम। ठीक, असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा। ठीक, आपका आंसर बी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। स्वायत्त जिला के संदर्भ में कौन सा सही है? पहला है प्रत्येक स्वायत्त जिला परिषद में तीस सदस्य होते हैं। बी है स्वायत्त जिला परिषद के चौबीस सदस्य मतदान के द्वारा चुने जाते हैं तथा शेष छह राज्यपाल द्वारा मनोनीत होते हैं। जो तीन है वह है असम के स्वायत्त जिलों में भारतीय संसद द्वारा पारित कानूनों को निर्देशित करने का अधिकार राज्यपाल के पास है। ठीक है, चलो देखते हैं। तो ये आपका जो आंसर होगा वो होगा एक और तीन। एक और तीन मतलब जो प्रत्येक स्वायत्त जिला होता है, जिला परिषद, उसमें तीस सदस्य होते हैं और असम के स्वायत्त जिलों में भारतीय संसद द्वारा पारित कानूनों को निर्देशित करने का अधिकार किसके पास होता है? वो होता है राज्यपाल के पास। ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपके जो सभी क्वेश्चन हैं वो कंप्लीट हो गए हैं। थैंक्स, आप सभी ने पूरी क्लास को अच्छे से देखा और मैं बार बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ ताकि याद हो जाए, ठीक है। तो अब तक जितने टॉपिक हुए हैं आप सभी लोग उसको अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। कल आपकी क्लास ऑफ रहेगी क्योंकि रक्षाबंधन है। रक्षाबंधन की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है। ईश्वर करे अगले रक्षाबंधन तक सबको जॉब मिल जाए, अपने अपने जो लक्ष्य हैं उनकी प्राप्ति कर लें। थैंक यू. क्लास कैसी लगी ज़रूर बताना और हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि वॉइस में प्रॉब्लम है, तो मैं फ़ैन को ऑफ करके क्लास रिकॉर्ड कर रही हूँ, ठीक है। तो अपनी तरफ से मैं बहुत बेस्ट कर रही हूँ, मतलब कि आवाज़ को मैनेज करने की कोशिश कर रही हूँ। तो अपने फ़ोन की जो क्वालिटी है उसको थोड़ा सा बढ़ाइए और अच्छे से यूज़ कीजिए, ठीक है। फिर आगे देखते हैं क्या हो सकता है, क्योंकि अभी इतने ज़्यादा संसाधन नहीं है कि मतलब मैं बहुत अच्छा कर पाऊँ। तो ये आप लोगों की जिम्मेदारी है कि ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करें, ठीक है, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Best of luck, thank you.